हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं phrasal verbs का। तो ये हम लोग का पार्ट वन है phrasal verbs का। phrasal verbs का यूज़ करके आप लोग बहुत ही आसानी से और माइंड ब्लोइंग सेंटेंस बना पाओगे। तो लेट्स स्टार्ट। ओके, का कारण बताना, अकाउंट फॉर, अकाउंट फॉर। की मांग करना या के लिए अनुरोध करना, ये दोनों के लिए हम लोग यूज़ करेंगे आस्क फॉर समथिंग। ओके, हम लोग यहाँ पे थिंग का यूज़ कर रहे हैं, कोई वस्तु का यूज़ कर रहे हैं। ओके, तो आस्क फॉर समथिंग। मिलने या बात करने के लिए संवाद देना, यहाँ हम लोग किसी आदमी के लिए बात कर रहे हैं तो यहाँ भी आस्क फॉर होगा, बट यहाँ पर समबडी के लिए होगा, मतलब किसी व्यक्ति के लिए होगा। ओके, मुकर जाना, बैक आउट, बैक आउट। का समर्थन करना, बैकअप, बैकअप। सिद्ध करना या साबित करना, बियर आउट, बियर आउट। धीरज से सहना या बर्दाश्त करना, दोनों एक ही वर्ड है, बियर विथ, बियर विथ। फूक कर बुझाना, ब्लो आउट, ब्लो आउट। फूट पड़ना या उड़ा देना, ब्लो अप, ब्लो अप। उफन पड़ना, बॉयल ओवर, बॉयल ओवर। रुक जाना या खराब हो जाना, ब्रेक डाउन, ब्रेक डाउन। बलपूर्वक भीतर घुस जाना, ब्रेक इन, ब्रेक इन। बुरी या अशुभ घटना का आरंभ होना, ब्रेक आउट, ब्रेक आउट। समाप्त होना या तितर-बितर होना, ब्रेकअप, ब्रेकअप। संबंध विच्छेद करना, ब्रेक विथ, ब्रेक विथ। उत्पन्न करना, ब्रिंग फॉर्थ, ब्रिंग फॉर्थ। पालन पोषण करना या पढ़ाना लिखाना, ब्रिंग अप, ब्रिंग अप। प्रकट या प्रकाशित करना, ब्रिंग आउट, ब्रिंग आउट। गिराना या काम करना, सॉरी यहाँ पर कम करना होगा। ओके, गिराना या कम करना, ब्रिंग डाउन, ब्रिंग डाउन। उत्पन्न करना, ब्रिंग अबाउट, ब्रिंग अबाउट। वश में करना या नियंत्रण में करना, ब्रिंग अंडर, Bring under. होश में लाना, ब्रिंग राउंड, ब्रिंग राउंड। बर्बाद करना या जलाकर नष्ट करना, बर्न डाउन, बर्न डाउन। किसी को बुलवाना, कॉल इन, कॉल इन। समाप्त करना या वापस लेना, call off, call off. I hope guys you understand and please like, comment and subscribe for more videos. और अगर आप लोग को phrasal verb का सेंटेंस में चाहिए होगा, जैसे कि आप लोग को हिंदी इंग्लिश के साथ कैसे सेंटेंस में यूज़ करना है, अगर आप लोग को वो जानना होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना।